दिली से लेकर दूर पहाडों तक गर्मी ने हर जगर लोगों के हालत खराब कर दे दिली में तो शनिवार को पारा 47 डिगरी का अकड़ा पार कर गया और यही हल उत्तर प्रदेश हर्याना से लेकर पंजाब तक का है पहाड तक गर्मी की अटाक से अच्छूते नहीं है मई परिशानी में गुजर गया लेकिन सूरज का लगता है कि अभी जी नहीं भरा जून में भी गर्मी ने ऐसा कहर बर पाया कि त्राही त्राही मची है हीट वेव ने देश की राजधानी को अपने आगोश में ले लिया है किस कदर गर्मी पढ़ रही है इसका अंडाजा इस बात से लगाई है कि दिल्ली में शनिवार को अधिक्तम पारा रहा 47 तशलब एक डिग्री गर्मी बहुत ज़्यादा है इस बार पहले काफी सालों से इस बार गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है इतनी गर्मी बढ़ रही है तो अपने को लगता है कि अपना सर फटा जा रहा है हाईदरबस ते डेली गूमने लिगे आये बहुत ज्यादा दूप है इदर नहीं रही सकत रही दिल्ली के कोने कोने में गर्मी से छटके छुड़ा दिये पारे के चाट पर नज़र दोड़ा आईए मुंगेश पुर में पारा 47.01 डिगरी रहा जाफर पुर में ये 45.07 डिगरी रहा नजब गर्में भी पारा 46.02 डिगरी रहा तो रिच में पेड़ बौधों के बाद भी पारा 45.05 डिगरी रहा पीतम पुरा में पारा 46.05 डिगरी रहा दिल्ली ही क्यों गर्मी ने किसी राजी को नहीं बक्षा यूपी से लेकर हिमाचल तक गर्मी का राज है ये प्रयाग राज की तस्वीरे हैं जहां शनिवार को पारा 46 डिगरी रहा लोग मूँ ढखकर चलने पर मजबूर हो गए भीशन गर्मी और लू ऐसी मानो आस्मान से आप बरस रही हो गर्मी की तो इंतियाव चुकी है बहुत जबरजस्त गर्मी है हर राजे में गर्मी ने जीना दूभर कर दिया है देखिये पंजाब के पठान कोट में बाजार खाली है हिमाचल और जम्मू से आने वाले कारोबारी नदारत है यूपी के हमीरपुर में भीशन गर्मी ने अस्पतालों में मरीजों की भीड बढ़ा दी है यहां पारा 45 डिक्री है और मौसनी बीमारियों से लोग बीमार पढ़ रहे है हाल यह है कि मरीज जमीन पर बैच कर अपनी बारी आने का इंतिजार कर रहे है पहार भी भयंकर गर्मी से कहां बच पाए है चमपावत में गर्मी से जंगलों में आग लगी है नाक्पुर में दो दिन भीशन गर्मी का अलर्ट जारी किया गया है गर्मी में मैदानों से पहाडों की तरफ लोग भाग रहे है